जो आज आप 7 cases के बारे में बात कर रहे हैं, उनके confirmatory test अभी तक नहीं आई है, उनके rapid PCR test जो है, वो rapid PCR test उनकी positive आई है, confirm test के लिए हमने गौवा medical college में, उनको quarantine center में है, जो कि आज ही वो लोग boundary से, आज सुबह, वो मुंबई से आये थे specially, और मुंबई से आने के बाद, उनको पर्मिशन लेके यहाँ पर आये थे, उनके हमने directly उनको quarantine center में रखा था, किसी के साथ उनका कोई भी touch तालुकात नहीं हुआ, इसलिए एक अच्छी बात है कि और किसी spreading या community नहीं रहा, इसलिए और directly there in the quarantine center और quarantine center से उनकी जब test ले, तो जो पहले जो rapid test थी, rapid PCR test वो positive आई है उनको quarantine, लेकिन पूरे सभी patients asymptomatic है, within the one family patient है, सभी एक ही family के patient है, और special में कहता हूँ मुंबई से आये थे, जिसे कि अभी red zone से जो कोई आता है, तो इसलिए हम गोवा में जो जो enter करते हैं, उनको 100% उनको quarantine में रखते हैं, और quarantine रखने के बाद उनकी जब test negative आते हैं, तो ही उनको बेज देते हैं, तो इन patient के बारे में अभी we are waiting for the confirmatory test, एक बार confirmatory test आने के बाद ही हम declared कर सकते हैं, कर सकते हैं, तो ही हम जो आता हैं, तो ही हम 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 आता है झाल झाल